नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, वंदे मातरम। मैं हूं गौरव सौर्य अकेडमी से और आज का हमारा टॉपिक है हिंदी का, जिसमें हम अलंकार को समझें। देखिए, अलंकार को इंग्लिश में बोलते हैं ऑर्नामेंट्स और अलंकार के शब्द का अर्थ होता है आभूषण। जिस तरीके से हम गहना पहनते हैं, आभूषण पहनते हैं तो हमारे शरीर की सुंदरता बढ़ जाती है, उसी तरीके से काव्य अलंकारों से काव्य की सुंदरता बढ़ जाती है। कहने का मतलब ये है कि अगर हम किसी सेंटेंस में सुंदर सुंदर शब्द जोड़ दें या अक्षर जोड़ दें तो उस शब्द को पढ़ने में, उस सेंटेंस को पढ़ने में आनंद आ जाएगा, उसकी सुंदरता बढ़ जाएगी। उसी को कहते हैं अलंकार। जैसे कि आपको पता है कि हिंदी की आदि जननी संस्कृत है। अगर मैं ये बोलूं कि हिंदी भाषा की मां है संस्कृत तो गलत नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हिंदी का इतिहास स्टार्ट होता है संस्कृत से। तो जब अलंकार शुरू किया गया होगा तो स्टार्ट किस भाषा के लिए किया गया होगा? संस्कृत के लिए। तो संस्कृत के अलंकार संप्रदाय के प्रतिष्ठापक आचार्य दंडी जी माने जाते हैं। ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। फिर इनके द्वारा एक प्रसिद्ध लाइन है, ये भी आपको याद रखना है, क्वेश्चन में ये भी आ सकता है, बिल्कुल भी में पूछता है। काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रचक्षते। क्या मतलब है इसका? कि वह शोभाकारक, वह गुण, वह धर्म जो अलंकार, वह गुण, वह धर्म जो किसी काव्य की शोभा बढ़ाते हैं उसे अलंकार कहते हैं। क्या चीज है? वह गुण, वह धर्म जो किसी काव्य की शोभा बढ़ा देते हैं उसे क्या कहते हैं? अलंकार कहते हैं। अब आपको ये भी याद रखना है कि जिस प्रकार से संस्कृत के अलंकार संप्रदाय के प्रतिष्ठापक आचार्य दंडी जी हैं, उसी तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा कि हिंदी के कौन है। तो हिंदी के कवि केशवदास एक अलंकारवादी कवि हैं, इसको भी आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन आ सकता है। अब अलंकार के तीन प्रकार हैं, अलंकार के तीन भेद हैं, शब्दालंकार, अर्थालंकार और आधुनिक या पाश्चात्य अलंकार। तो शब्दालंकार से मतलब ये होता है कि जो अलंकार शब्द के आश्रित होते हैं, जो शब्द के सहारे होते हैं, उन्हें शब्दालंकार कहते हैं। मतलब वह अलंकार जो शब्द से उत्पन्न होता है, वह अलंकार जो शब्द से उत्पन्न होता है उसे शब्दालंकार कहते हैं। उसके बाद वह अलंकार जिसमें शब्द तो एक जैसे रहेंगे लेकिन अर्थ अलग अलग प्रकट होगा, उसे बोलते हैं अर्थालंकार। फिर उसके बाद है आधुनिक या पाश्चात्य अलंकार। आपको पता है कि हम 700 ईस्वी में पहली बार हम पर आक्रमण हुआ था। उसके बाद 1192 में तराइन का युद्ध जब हुआ था पृथ्वीराज चौहान से, पृथ्वीराज चौहान हार गए थे। तब से लेकर के 1947 तक हम गुलाम थे, मतलब विदेशी यहाँ आए थे। तो जब विदेशी यहाँ आए थे तो अपनी सभ्यता और कल्चर यहाँ लेकर आए थे, अपनी भाषा लेकर के आए थे। तो उनकी भाषा में से कुछ भाषा हमारी हिंदी में शामिल हो गई, तो उसमें से जो आ गए हैं उसे बोलते हैं आधुनिक या पाश्चात्य अलंकार। मतलब जो पश्चिमी सभ्यता से अलंकार आए हैं उन्हें बोलते हैं पाश्चात्य अलंकार।
देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे शब्द अलंकार की। शब्द अलंकार को डीप में पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे। तो देखिए शब्द अलंकार खुद 5 प्रकार का होता है। अलंकार के 3 प्रकार, शब्द अलंकार, अर्थ अलंकार और कौन सा है, आधुनिक अलंकार। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं शब्द अलंकार की। अब शब्द अलंकार के खुद के 5 प्रकार होते हैं। तो सबसे पहले है अनुप्रास, फिर है दूसरे नंबर पे यमक, तीसरा है श्लेष, चौथे नंबर पे है वक्रोक्ति और पांचवें नंबर पे है वीप्सा या इसी को बोलते हैं पुनरुक्ति या प्रकाश अलंकार। अनुप्रास के भी 3 प्रकार हैं, छेकानुप्रास, वृत्तानुप्रास और लाटानुप्रास। फिर इसी तरह से वक्रोक्ति के भी 2 पार्ट हैं, श्लेष मूला और दूसरा है काकमूला।
ठीक, स्टार्ट।
देखिए सबसे पहले अनुप्रास की बात करते हैं। अनुप्रास का मतलब होता है व्यंजन वर्ण की पुनरावृत्ति। पुनरावृत्ति से मतलब होता है कि एक बार जो लिख दिया गया है उसी को फिर से उसके आगे लिख दिया जाना ही पुनरावृत्ति कहलाती है। व्यंजन वर्ण की पुनरावृत्ति होगी तो आपको ये ध्यान रखना कि व्यंजन की पुनरावृत्ति हो रही है, स्वर की पुनरावृत्ति नहीं होगी। व्यंजन की पुनरावृत्ति होगी, स्वर की पुनरावृत्ति नहीं होगी। कैसे, आगे हम समझेंगे। तो अनुप्रास खुद 3 तरह का होता है, छेकानुप्रास, वृत्तानुप्रास और लाटानुप्रास। समझिए बड़े ध्यान से, पढ़िए क्या लिखा है। अनेक व्यंजन की स्वरूपता है, क्रमता है कि एक बार आवृत्ति। फिर सेम चीज यहाँ पे भी लिखा है, अनेक व्यंजन की स्वरूपता है, क्रमता है अनेक बार। बड़े ध्यान से समझिए, यहाँ एक बार लिखा और यहाँ पे क्या लिखा है, अनेक बार। अनेक बार मतलब होता है अगर एक से ज्यादा बार कोई चीज हो रही है उसे बोलते हैं अनेक बार। अब छेकानुप्रास को बड़े ध्यान से समझिएगा, कंसंट्रेट होकर के। लिखा है अनेक व्यंजन की स्वरूपता है और क्रमता है एक बार अगर आवृत्ति हो तो उसे छेकानुप्रास कहते हैं। जैसे लिखा है बंदव गुरु पद पदु में पर आगा, बड़े ध्यान समझिएगा। तो देखिए लिखा है सबसे पहले स्वरूपता है लिखा, तो स्वरूपता क्या मतलब है, देखिए यहाँ पे पद है और यहाँ पे भी क्या है, पदु है। तो अपने को मात्रा से मतलब नहीं होता, केवल स्वरूप से मतलब है, क्योंकि क्या लिखा है यहाँ पे, स्वरूपता है। तो स्वरूप तो वही है ना, पद, और यहाँ पे भी क्या है, पद। तो मात्रा से मतलब नहीं है, तो यहाँ पे भी पद है और यहाँ पे भी क्या है, पद। तो लिखा है अनेक व्यंजन की स्वरूपता, तो देखिए यहाँ पे पद आया तो यहाँ पे भी क्या आया, पद आया। फिर लिखा है क्रमता, क्रमता से मतलब क्या है कि पद में पहले पा आया तो फिर क्या आया, दा आया। दूसरे में भी पहले पा आया उसके बाद फिर क्या आया, दा। तो लिखा क्या है, अनेक व्यंजन की स्वरूपता, पद पद दोनों में आया। फिर लिखा है क्रमता, मतलब पा के बाद दा, अब फिर से पा के बाद भी दा आया। तो स्वरूप के साथ क्रमता है कि एक बार अगर आवृत्ति हो जाए, मतलब पद एक बार लिखा है तो एक बार और आ गया, तो इसे बोलते हैं क्या, छेका अनुप्रास अलंकार। क्वेश्चन आपको डायरेक्ट देगा और पहचानना होगा आपको कि कौन सा अलंकार।
वृत्तानुप्रास में सेम यही चीज होगी कि अनेक व्यंजन की स्वरूपता है और क्रमता है। अब यहां पास एक बार और यहां पास क्या लिखा है, अनेक बार, मतलब एक से ज्यादा बार आवृत्ति होगी। आवृत्ति से मतलब है कि जो शब्द लिखा गया है उसे एक बार और लिखा जाएगा। जैसे लिखा है कलावती केलिवती कलिंदजा, क्या लिखा है, कलावती केलिवती कलिंदजा। तो देखो स्वरूप क्या है, कल कल कल, तो एक बार तो लिखा है, तो एक बार रिपीट हुआ, अब फिर एक से ज्यादा बार रिपीट हुआ, तभी तो बोलेंगे अनेक बार, तभी तो डिफरेंस होगा ना छेका और वृत्ता में। तो लिखा है कलावती केलिवती और कलिंदजा लिखा है, तो कल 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 लिखा है अनेक व्यंजन की स्वरूपता, मतलब देखो कल यहाँ पे आया तो यहाँ पे भी कल आया, मात्रा से मतलब नहीं होता, तो कल यहाँ पे भी आया, यहाँ पे भी आया और एक से ज्यादा बार आ गया कल कल। तो स्वरूप की देखो क्या हुई, एक से ज्यादा बार आवृत्ति हुई। फिर क्रम, क्रम भी सेम है, का के बाद ला आया है इसमें, और इसमें भी का के बाद ला आया है, इसमें भी का के बाद क्या आया, ला आया है। तो परिभाषा क्या हुई कि अनेक व्यंजन की स्वरूपता क्रमता अनेक बार आवृत्ति को क्या बोलते हैं, वृत्तानुप्रास। मतलब क्या है कि अगर एक बार आवृत्ति हो तो होगा छेकानुप्रास, अनेक बार आवृत्ति होगी तो होगा वृत्तानुप्रास। अब जो तीसरा है वो है लाटानुप्रास। क्या लिखा है, तात्पर्य मात्र के भेद से शब्द और अर्थ की पुनरावृत्ति होती है। तात्पर्य मात्र के भेद से शब्द और अर्थ दोनों की पुनरावृत्ति। क्या लिखा है, मतलब समझिए, लिखा है लड़का तो लड़का ही, क्या लिखा है, लड़का तो लड़का ही है। क्या मतलब है इसका, इसका मतलब ये है, ये जो लड़का लिखा है ये एक नॉर्मल लड़के की बात हो रही है, नॉर्मल लड़का कोई भी हो गया। अब यहां पे जो लड़का लिखा है दुनिया के जितने भी लड़के होते हैं उनकी बात हो रही है। मतलब ये जो लड़का है नॉर्मल एक लड़का, वो कैसा है, दुनिया के जितने लड़के हैं उनके जैसा है। आपने टीवी में एक एड देखा होगा, मैन will be man. मतलब क्या होता है इसका मतलब, मान लो मेरा नाम गौरव मिश्रा, मैंने कुछ ऐसा काम कर दिया लड़कों वाला, ठीक है, मैंने कोई ऐसा काम कर दिया लड़कों वाला, तो बोल देंगे लड़का तो लड़का ही। जैसे मान लो यहाँ पे भी हो सकता है लड़की तो लड़की ही है। जैसे मान लो कोई लड़की शर्माती, तो उसने कुछ नया नहीं किया है, उसने वही किया है जो लड़कियों का क्या होता है, सभी लड़कियों का नेचर होता है, उसने वही किया है। और भी हो सकता है माँ तो माँ, तो माँ का मतलब एक नॉर्मल माँ तो होगा, अब बाकी माँ कैसी, दुनिया की जितनी माँ है उनके जैसी। तो आप शायद समझ गए होंगे। तो लड़का तो लड़का ही है, मतलब क्या है कि एक नॉर्मल लड़का और ये दुनिया के जितने लड़के हैं, तो ये लड़का जो है दुनिया के जितने लड़का उन्हीं के जैसा ही है, कुछ और स्पेशल नहीं है। तो कह दिया लड़का तो लड़का ही। देखिए अनुप्रास के बाद जो दूसरे नंबर का अलंकार है वो है यमक। तो यमक और तीसरे नंबर पे है श्लेष। तो देखिए यमक और श्लेष में बिल्कुल थोड़ा सा डिफरेंस है, लगभग सेम ही है, थोड़ा सा डिफरेंस है, बहुत दिक्कत होती है। मतलब जब भी क्वेश्चन देगा तो ऑप्शन में यमक भी रहेगा और श्लेष भी रहेगा, पहचानना मुश्किल हो जाता है। तो बड़ा कंसंट्रेट होकर समझिएगा कि यमक और श्लेष में क्या डिफरेंस है। देखिए देखिए पहले यमक समझिए क्या होता है। शब्दों की आवृत्ति हो, शब्दों की आवृत्ति हो और अर्थ अलग अलग हो, उसे बोलते हैं यमक अलंकार। तो शब्दों की आवृत्ति से क्या मतलब है? शब्दों की आवृत्ति से मतलब है कि एक बार जो शब्द लिखा गया है उसको फिर से उसके तुरंत आगे लिखा जाएगा, उसे बोलते हैं शब्दों की आवृत्ति। अब बोला कि शब्दों की आवृत्ति तो होगा, साथ में अर्थ भी अलग अलग होगा। जैसे ये लिखा बचपन से पढ़ते आए हो, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय, वा खाए बौराए जग या पाए बौराए। थोड़ा सा अर्थ समझ लीजिए, फिर आप इसको समझाते हैं क्या है। कनक कनक तो आपने शुरू में बचपन में पढ़ा होगा कि अनेकार्थी अर्थ, शब्द के अनेकार्थी अर्थ क्या होते हैं। तो कनक का एक मतलब धतूरा भी होता है और एक मतलब सोना भी होता है। तो देखो कैसे पहचानेंगे कौन से कनक का क्या मतलब है। जब आप सेकंड वाली लाइन पढ़ोगे तो यहाँ क्या लिखा है, खाए, तो खाने से मतलब ये वाला कनक क्या होगा, धतूरा होगा। फिर यहाँ पे पाए, तो पाए से मतलब होगा ये वाला सोना, सोना से मतलब होता है संपत्ति, पैसा, धन। तो दोनों लगभग सेम ही है। अगर धतूरा को ज्यादा मात्रा में सेवन कर लिया जाए तो नशा चढ़ जाता है, आप अपने आप में मस्त हो जाओगे। उसी तरह से अगर सोना अधिक हो जाए, सोना से मतलब है अगर संपत्ति अधिक हो जाए, पैसा अधिक हो जाए, तो उस पैसे का नशा भी चढ़ जाएगा। तो जिस तरह से धतूरे के खाने से, सेवन से आपको धतूरे का नशा चढ़ जाएगा, उसी तरीके से अगर आपके पास संपत्ति जरूरत से ज्यादा हो गई तो क्या हो जाएगा, उस पैसे का नशा हो जाएगा। किसी को समझोगे ही नहीं कुछ। बाकी किसी ने बहुत अच्छी लाइन बोली है कि साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं ना साधु भूखा जाए। क्या मतलब है इसका कि भगवान बस इतना ही देना कि घर बार अच्छे से चल जाए, दाल रोटी अच्छे से चल जाए, इतना ना दे देना कि क्या आ जाए, माल आ जाए। अब मतलब समझो इसका क्या है यमक का। देखो क्या लिखा, शब्दों की आवृत्ति। और शब्दों की आवृत्ति से मतलब है कि जो शब्द लिखा जाएगा उसको फिर से उसके तुरंत आगे लिखा जाएगा, शब्दों की आवृत्ति। साथ में कनक का खुद का अर्थ एक होता है धतूरा और एक खुद का अर्थ होता है सोना। तो देखो जब यहाँ पे खाए की बात कर रहे तो है धतूरा, और यहाँ पे जब पाए की बात हो रही तो सोना। तो देखो शब्द की आवृत्ति भी हो रही है और अर्थ भी अलग अलग हो रहा है। एक अर्थ हो रहा सोना और एक अर्थ हो रहा है।